Hello guys, welcome to this session. तो आज हम देखने वाले हैं फील्ड टेस्ट ऑन cement. तो मुझे Instagram पर बहुत से रिक्वेस्ट्स वगैरह और मैसेजेस वगैरह आए कि मैं फील्ड टेस्ट लेके आऊँ cement के ऊपर, क्योंकि कुछ लोगों ने मैसेजेस किए कि जो लोग मतलब छोटी construction वगैरह करते हैं तो वो engineer को अफोर्ड नहीं कर सकते, तो अगर साइट engineer उसके पास नहीं है तो वो कौन सा cement यूज़ करें और कौन-कौन सी चीज़ें cement में होनी चाहिए, ये सब चीज़ों को लेकर उन्होंने मेरे को बहुत से मैसेजेस किए। तो सबको रिप्लाई करना मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो बना देता हूँ जिससे आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन सी चीज़ें जो हम cement खरीदते हैं वगैरह या यूज़ करते हैं अपने घरों में, स्मॉल construction करते हैं या हैवी construction साइट वगैरह में यूज़ करते हैं, तो वो कौन-कौन सी चीज़ें cement में होनी चाहिए और कौन सा cement हमें यूज़ करना चाहिए और कौन सा cement यूज़ नहीं करना चाहिए। तो करते हैं वीडियो को शुरू। तो फर्स्टली हमें cement का जो कलर टेस्ट होता है उसको देखना होता है। अगर आप ग-, अपने घर में कोई cement यूज़ कर रहे हैं तो वो cement का कलर कैसा होना चाहिए, घर में यूज़ कर रहे हैं या construction साइट चल रही है आपकी कोई, तो उसमें cement का कलर कैसा होना चाहिए इसके ऊपर हम देखेंगे। तो जो cement का कलर है वो ग्रीनिश ग्रे कलर का होना चाहिए cement जो है, और उसका कलर जो है बिल्कुल यूनिफॉर्म होना चाहिए। अगर वो ये मतलब ग्रीनिश ग्रे कलर cement का नहीं है, कोई और ग्रे कलर उसमें रिफ्लेक्ट कर रहा है, तो हम उस cement को यूज़ नहीं करेंगे। और वो बिल्कुल यूनिफॉर्म कलर होना चाहिए, ग्रीनिश ग्रे कलर जो बिल्कुल यूनिफॉर्म होना चाहिए इसका। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं, प्रेजेंस ऑफ लम्प्स। लम्प्स क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूँ। जैसे cement में छोटे छोटे ऐसे होते हैं ना, गोलियाँ वगैरह बन जाती हैं, आप देखेंगे तो ऐसे मतलब कि कोई cement होता है उसको हाथ में लेंगे तो ऐसे देखते हैं हम लोग कि ऐसे, अ, गिट्टी वगैरह बन जाती है। अगर हम लोग ऐसे अपनी भाषा में बोलें तो वैसे बीच में बन जाती हैं गोलियाँ टाइप, तो उसको लम्प्स बोलते हैं। तो इसको कैसे टेस्ट करते हैं हम अपने को, हम लोग क्या करते हैं तो पहले तो cement का बैग जो होता है उसको हम लोग ओपन करेंगे, खोलेंगे cement के बैग को और देखेंगे कि cement एक अच्छी लुक देना, लुक दे रहा है कि नहीं दे रहा। उसके बाद हम देखेंगे कि उसमें कोई विजिबल लम्प्स वगैरह नहीं होने चाहिए। उसको हम हाथ में लेके देखेंगे जब, तो उसमें कोई लम्प्स वगैरह जैसे गोलियां वगैरह जो होती हैं वो नहीं होनी चाहिए। तो बेसिकली ये लम्प्स वगैरह बनते कैसे हैं? जब बनते हैं मॉइस्चर की वजह से, जो एटमॉस्फेयर में होता है तो उसकी वजह से लम्प्स बनते हैं। कई बार क्या होता है कि हम लोग जैसे कि cement को स्टोर करते हैं तो अगर हमने cement के नीचे कुछ रखा नहीं है वगैरह तो उससे क्या होता है कि ये अर्थ से है ना वगैरह, अर्थ जब मॉइस्चराइज्ड होती है तो उससे भी वो लम्प्स वगैरह बन जाते हैं उसको। तो हमें इन चीज़ों का मतलब ठीक से ध्यान रखना होता है। और अगर कोई cement जिसमें लम्प्स वगैरह बन गए हैं तो उसको अगर हम साइड पे डिलीवर्ड करते हैं या अपने घरों वगैरह में यूज़ करते हैं तो उसको हम construction activities में यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो खतरनाक होता है इससे मतलब जो एक्चुअल स्ट्रेंथ होती है cement की वो प्रोवाइड नहीं हो पाती। तो इसको हम लोग रिजेक्ट कर देंगे अगर cement में लम्प्स भी हैं तो। ये वाली इस कंडीशन में भी cement रिजेक्ट हो जाएगा। तो cement जो है विदाउट लम्प्स होना चाहिए, उसमें कोई लम्प्स वगैरह नहीं होनी चाहिए और एक अच्छी लुक देनी चाहिए उसको। नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास अल्ट्रेशन टेस्ट जो होता है। अडल्ट्रेशन टेस्ट क्या होता है ये देखते हैं हम लोग।
इसमें क्या होता है कि इसमें हम लोग cement को क्या करते हैं कि अपनी मतलब जैसे cement का बैग हमने खोला तो उसके बाद हम cement को अपनी दो फिंगर्स के बीच में लेते हैं और cement को फील करते हैं। तो पिंच अप cement को हम लोग फील करते हैं और वो हमें कैसी फीलिंग्स देनी चाहिए, बिल्कुल स्मूथ फीलिंग आनी चाहिए अपने को। तो अपन लोगों को स्मूथ फीलिंग आनी चाहिए। इससे जब हम लोग उसको ना मतलब अपने दोनों हाथ की जैसे दो उंगलियाँ पिंच मतलब cement थोड़ा सा लिया, चुटकी बस मतलब ऐसे लिया cement को, तो उसमें बिल्कुल स्मूथ फीलिंग आनी चाहिए। और अगर वे रफ फीलिंग दे रहा है तो इसका मतलब क्या होता है, वो अडल्ट्रेटेड है विद सैंड। अडल्ट्रेटेड मीन्स हो गया कि मिक्स है, उसमें जो सैंड की क्वांटिटी है वो ज़्यादा है, तो वो मतलब तभी हमें रफ फीलिंग देता है। तो अगर ये कंडीशन रफ फीलिंग वगैरह आ रही है तब भी हम cement को क्या रिजेक्ट कर देंगे, उसको हम यूज़ नहीं करेंगे एज अ construction work के लिए। तो हमें ये स्मूथ फीलिंग देनी चाहिए जब हम दो फिंगर्स के बीच में लेते हैं। तो अडल्ट्रेशन टेस्ट यही होता है। नेक्स्ट टेस्ट की, टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास टेम्परेचर टेस्ट ऑफ cement. तो जो cement का टेम्परेचर है उसको टेस्ट करते हैं। इस टेस्ट को देखते हैं हम लोग। इसमें हम क्या करते हैं कि cement में जो होता है ना, जैसे हमने cement का बैग खोल दिया है, उसमें क्या करेंगे, हम अपना हाथ डाल के देखेंगे cement में। तो जब हम अपना हाथ डाल के देखेंगे cement में तो उससे क्या होना चाहिए कि अंदर से जो cement है ना वो हमें कूल फीलिंग देना चाहिए, बिल्कुल ठंडा लगना चाहिए हमारे हाथ में। अगर वो वार्म है इनसाइड से, अगर मतलब गर्म है, मतलब ठंडा नहीं है, तो इसका मतलब क्या है कि उसमें जो हाइड्रेशन प्रोसेस होता है ना cement में, जैसे हम लोग पानी वगैरह डालते हैं तो उससे हाइड्रेशन स्टार्ट होती है। लेकिन समझ लो कई बार ऐसा भी हो जाता है कि जैसे पड़े पड़ा cement रहा तो उसमें हाइड्रेशन अपने आप स्टार्ट हो जाता है, तो अगर फिर वो क्या करने लगता है, वार्म फीलिंग देने लगता है। तो अगर हमें कोई cement वार्म फीलिंग दे रहा है, कूल फीलिंग नहीं दे रहा है, तो उसको हम रिजेक्ट कर देंगे, उसको construction work में हम लोग यूज़ नहीं करेंगे। इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो इसके लिए क्या मतलब कि हमें सिर्फ कूल ठंडी हाथ डालने पर जब ठंडी फीलिंग आएगी उसी बैग को हम लोग यूज़ करेंगे। नेक्स्ट टेस्ट की तरफ देखते हैं। नेक्स्ट होता है हमारे पास फ्लो टेस्ट। तो फ्लो टेस्ट में क्या होता है इसको देखते हैं हम लोग। फ्लो टेस्ट में क्या करते हैं कि हम लोग एक ना cement को हैंडफुल, मतलब जैसे बैग है cement का, तो उसमें से क्या करेंगे, एक मुट्ठी भर cement को निकाल लेंगे हाथ में, और उसको क्या करेंगे, एक बकेट ले लेंगे हम पानी की, कुछ भी ले सकते हैं आप लोग, बकेट ऐसे मैं बोल रहा हूँ, बकेट मतलब उसमें क्या होता है कि अच्छे से आप डाल सकते हो cement को। उस बकेट को हम लोग उस cement का जो हमारे हाथ में होगा उसको हम थ्रो कर देंगे, किसमें, बकेट में कर देंगे, और बकेट जो है पानी से भरी होनी चाहिए। तो जो हमारा cement के पार्टिकल्स है ना वो कुछ टाइम के लिए उसके ऊपर फ्लोट करने चाहिए और कुछ समय के लिए मतलब फ्लोट करने चाहिए। अगर जकलस वो मतलब कि एकदम से नीचे बैठ जाते हैं, सिंक हो जाते हैं, तो इसका मतलब वो हम लोग जो cement है वो उसको हम यूज़ नहीं करेंगे ऐसा construction work के लिए, वो थोड़े टाइम के लिए क्या करने चाहिए, फ्लोट करने चाहिए। ठीक है, तो ये होता है फ्लो टेस्ट। नेक्स्ट टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास सेटिंग टेस्ट। तो सेटिंग टेस्ट को देखते हैं। इसमें क्या करते हैं हम लोग कि 100 ग्राम ऑफ cement को लेते हैं हम लोग और उसमें क्या करते हैं, कुछ पानी डालते हैं और एक स्टिफ पेस्ट बना लेते हैं हम लोग। उसके बाद क्या करेंगे, उस पेस्ट को पैट करेंगे एक केक विद शार्प एजेस। मतलब पैट क्या होता है कि बेसिकली ऐसे दबाना उसको और उसका मतलब एक केक की शेप में बना लेंगे, उसके एजेस जो होते हैं शार्प होने चाहिए। और उसके बाद क्या करेंगे, उसको ग्लास प्लेट के ऊपर डाल देंगे, मतलब ग्लास प्लेट के ऊपर रखेंगे और उसको उसके बाद उसको ना बकेट के अंदर डाल देंगे अंडर द वाटर।
तो जो शेप होती है केक की वो वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। जब हम लोग मतलब जो हमने बनाई हुई है, पेस्ट बनाई हुई है और शीशे के ऊपर रखी हुई है, जब हम लोग उसको पानी के नीचे लेके जा रहे हैं बकेट के बॉटम की साइड, तो वो उसके मतलब बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। ऐसे बिल्कुल हल्के हाथों से लेना है कि उसके जो एजेस हैं वो ख़राब ना हो जाए। तो इसको कितनी देर के लिए रखना है, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए पानी के अंदर रखना है। और उसके बाद जब हम निकालेंगे तो उसको क्या होना चाहिए, वो सेट हो जानी चाहिए और उसने कुछ स्ट्रेंथ गेन की होनी चाहिए और उसमें कोई क्रैक नहीं आना चाहिए। अगर ये सब कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो सेटिंग टेस्ट उसका बिल्कुल इजेक्ट आया हमारे पास। तो नेक्स्ट टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ cement टेस्ट। तो cement की हम लोग क्या करते हैं, स्ट्रेंथ चेक करते हैं इसमें। तो इसको देखते हैं, इसमें क्या करते हैं हम लोग एक ब्लॉक बनाते हैं cement का, जिसका साइज़ होता है 25 इंटू ट्वेंटी फाइव और इसकी लेंथ जो होती है 200 क्यूबिक एम एम होती है। मतलब कि अगर एम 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 में है तीनों तो क्यूबिक एम एम हो गया। तो इसको बनाते हैं हम लोग, एक ब्लॉक बनाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, उसको हम लोग वाटर में डाल देंगे, पानी में डाल देंगे कितने, सेवन डेज़ के लिए। और उसके बाद हम लोग मोल्ड को बाहर निकालेंगे और उसके ऊपर पॉइंट लोड लगाएंगे कितना, 340 न्यूटन का, 340 न्यूटन्स का। और उसकी जो मतलब ओवर इट सपोर्ट 150 अपार्ट, दो सपोर्ट जो होंगी वो 150 अपार्ट अलग अलग दूर होंगी। तो उस मोल्ड को रख लेंगे और उसके ऊपर पॉइंट लोड लगाएंगे कितना, थ्री थ्री फोर्टी न्यूटन का या थर्टी टू के जी का। थर्टी टू के अगर के जी को हम लोग न्यूटन में कन्वर्ट करें तो नाइन पॉइंट एट वन होता है, मतलब वन के जी में न्यूटन में कन्वर्ट करेंगे तो अप्रॉक्स ये आता है थ्री हंड्रेड थर्टी थ्री कुछ आ जाता है न्यूटन। तो अप्रॉक्स हम थ्री हंड्रेड फोर्टी मान लेते हैं अगर न्यूटन में लगा रहे हैं तो। जनरली यूटीएम पे करते हैं तो यूटीएम में हमें न्यूटन में करेंगे तो थ्री हंड्रेड फोर्टी न्यूटन का इसके ऊपर लोड अप्लाई करेंगे, पॉइंट लोड। तो इससे क्या है, जब हम लोड अप्लाई करेंगे तो जो हमारे पास जो हमारे सैंपल है वो बिल्कुल ब्रेक नहीं होना चाहिए, उसमें कोई भी मतलब फेलियर वगैरह का मतलब नहीं दिखना चाहिए, कोई भी साइन नहीं दिखना चाहिए जब हम उसके ऊपर लोड अप्लाई करेंगे। तो अगर ये सब चीज़ें ये सेटिस्फाई कर रहा है तो स्ट्रेंथ ऑफ cement टेस्ट में ये पास हो जाता है, तो हम लोग इसको construction work के लिए यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो हम रिजेक्ट कर देंगे इसको। नेक्स्ट देखते हैं डेट ऑफ द पैकिंग। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, डेट ऑफ द पैकिंग। आप जो cement यूज़ कर रहे हैं तो उसकी पैकिंग डेट क्या है, कब वो बना वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें। तो इसको देखते हैं। जो हमारी स्ट्रेंथ ऑफ cement होती है ये रिड्यूस करती है विद टाइम के साथ, टाइम के साथ ये रिड्यूस करती जाती है। सो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट को देखें कि cement कब बना था, क्योंकि cement जो है वो रिड्यूस करता है अपनी स्ट्रेंथ टाइम के साथ में। तो जनरली जो हम लोग construction work के लिए यूज़ करते हैं ना cement को, तो वो हमें जो मतलब कि उसकी डेट के नाइनटीन डेज़ के अंदर यूज़ करना चाहिए गुड रिजल्ट्स के लिए, क्योंकि हमें अच्छी स्ट्रेंथ वगैरह मिलेगी। लेकिन जो cement ये मतलब जनरली है लोग हम लोग जो घरों में यूज़ करते हैं, अगर हम मतलब देखें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, S S C, S S C J वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, जैसे क्वेश्चंस वगैरह हमें आते हैं, तो उसमें क्या होता है कि अगर कोई cement हमारे पास फैक्ट्रीज में से मतलब six more than six month रहता है ना, तो उसको हम रिजेक्ट कर देते हैं, उसको रीटेस्टिंग वगैरह करते हैं, मोस्टली उसको रिजेक्ट कर देते हैं हम लोग। सिक्स मंथ से ज़्यादा किसी फैक्ट्री में बल्क में cement नहीं रहना चाहिए।
ठीक है। तो जनरली हम लोग अगर construction work यूज़ कर रहे हैं, अगर आप कोई कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो तो आपको ये चीज़ें मैंने जो बताई इन चीज़ों का बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना। और cement की जो पैकिंग डेट है तो वो 90 डेज़ से ज़्यादा का cement जो मतलब ज़्यादा पैकिंग डेट है तो उसको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर आप घर बनाते हो, आप कुछ पैसे डाल रहे हो, अपनी कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो, घर बनाना चाहते हो, तो आपको सुपीरियर क्वालिटी का ही चीज़ें लेनी चाहिए। हम लोग बेकार क्वालिटी की चीज़ें क्यों लेंगे? तो आप, आप जब भी आप कंस्ट्रक्शन करना चाहते हो या कोई करना चाहता है, ख़रीदना चाहता है, कुछ बनाना चाहता है, तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। आपको मतलब जब जाना है किसी साइड पे, मतलब कि ये कॉन्ट्रैक्टर वगैरह आपके पास जो cement बेचने वाले हमारे प्लांट होते हैं, तो वो ये सब चीज़ें वहाँ पे जाके देखनी है कि जो cement आप खरीद रहे हो आपको ये बेसिक जानकारी होना ज़रूरी है, ताकि आप engineer के पास, आपको कई लोग होते हैं कि हम लोग छोटी कंस्ट्रक्शन करते हैं, जैसे समझ लो आप कोई घर बना रहे हो, मतलब कि three B H K, two B H K का बना रहे हो, तो आपका जो कॉस्ट वगैरह आपने बोला कि मेरे को फिफ्टीन लाख से नीचे की मतलब कंस्ट्रक्शन करनी है, तो हम लोग जनरली वन स्टोरी के लिए engineer को हायर नहीं करते हैं। तो आपको ये चीज़ें खुद भी पता होनी चाहिए कि cement जो मैंने लिया है उसके लिए ये टेस्ट है जो है फील्ड टेस्ट है, तो ये कुछ मुश्किल टेस्ट नहीं है, इसमें दो टेस्ट हैं जो वगैरह स्ट्रेंथ वगैरह आपको चेक करनी है, तो उसके लिए आप यूटीएम वगैरह लैब में आपको जाना पड़ेगा वो टेस्ट करवाने के लिए। बाकी तो आप खुद कर सकते हो, क्योंकि आपको सारा प्रोसीजर मैंने हिंदी में एकदम अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया है। तो ये थी आज की वीडियो, थैंक यू। तो ये वीडियो मैं अब अपने चैनल यूट्यूब पे भी डाल दूंगा, यो लोग इंस्टा पे तो मैं डाल ही रहा हूँ, इसको यूट्यूब पे भी डाल दूंगा। तो आप लोग मेरी वीडियो को जो वहाँ पे देख रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और Bell Icon को प्रेस कर दें, ताकि जब मैं नई वीडियो लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो हमारा जो रेगुलर videos चल रही हैं, मैं सीरीज़ डाल रहा हूँ क्वेश्चन की, वो एज इट चलती रहेंगी। तो नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्द मैं आपके लिए लेके आऊँगा। तब के, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।